Hello everyone, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
तो फ्रेंड्स, आज जाती हुई ठंड की एक खास रेसिपी यानी peanut chikki बना रहे हैं हम, और उसके लिए हमने कढ़ाई ली है और उसमें हमने दो कप मूंगफली ली है। ये कच्ची मूंगफली है, किसी भी किराना स्टोर पे मिल जाती हैं। इनको हमें लो फ्लेम पे ना भूनना है। आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि इसमें फ्लेम को हमें लो ही रखना है। बीच में थोड़ा बहुत मीडियम कर सकते हैं, वैसे लो पे ही आप इसको भूनना है और इससे ना पीनट्स बहुत अच्छे से भुनती हैं, तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें और इनको लगातार चलाते रहें, बीच में ऐसे छोड़ें ना इनको, वरना ये नीचे से कुछ ज़्यादा रोस्ट हो जाएंगी और कुछ कम होंगी। और देखिए जैसे जैसे ये रोस्ट हो रही हैं तो इनका कलर भी चेंज हो रहा है और इनके जो छिलका है ना उसमें क्रैक्स आ गए हैं। यही साइन है कि ये अच्छे से रोस्ट हो रही हैं। और देखिए काफ़ी कलर चेंज हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको कुछ सेकंड के लिए फिर चलाएंगे ऑफ करने के बाद गैस। और अभी हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसको फैला देंगे और ठंडा होने देंगे। जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाएगा तो हमें इसके छिलके रिमूव करने हैं। इनको उतार दें, ऐसे हाथ में लें और आप इसको इस तरीके से रगड़ेंगे ना तो छिलके अपने आप उतर जाएंगे इस तरीके से। ये देखिए आराम से छिलके उतर जाते हैं। तो हमें सारी मूंगफलियों के ना इस तरीके से छिलके निकाल लेने हैं। दोनों हाथ की हेल्प से कर लें या एक हाथ से कर लें, कैसे भी कर लें, तो बहुत आसानी से ये छिलके निकल जाते हैं। और फिर इनको साफ़ कर लें, छिलकों को हमने यहाँ अलग निकाल दिया है। ये देखिए कितने सुंदर हमारे ये पीनट्स के विदाउट छिलके वाले दाने निकल के आए हैं। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो यहाँ हमने ग्राइंडिंग जार लिया है और इसमें डाल दिया हमने अपनी ये मूंगफली और इनको हम दरदरा पीस लेंगे। पल्स पे पीसे, लगातार ना चलाएं। ये देखिए मैं दिखा देती हूँ कैसा टेक्सचर होना चाहिए। ये देखिए इस टाइप का इसमें टेक्सचर होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा दरदरा पीसना है हमें। और चलिए अभी नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये हमने कढ़ाई लिया और उसमें दो कप गुड़ लिया। जिस कप से हमने मूंगफली को मेज़र किया था उसी कप से हमने गुड़ को मेज़र किया है। और फिर उसमें दो बड़ा चम्मच देसी घी डाला है और फिर इसको मिक्स किया है। अच्छा, सबसे ज़रूरी ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको गैस का फ्लेम लो रखना है हमेशा। और अभी हम इसमें दो बड़ा चम्मच पानी डाल देंगे, बस दो बड़ा चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं डालना है, कम बेशक हो जाए, ज़्यादा नहीं डालना है। बस हमें गुड़ को मेल्ट करना है अच्छे से। तो घी से इसमें चमक आएगी और जो इसमें हमने पानी यूज़ किया है उससे ये बहुत अच्छे से मेल्ट होगा। और ये देखिए जैसे जैसे आप इसको पकाते जाएंगे ये एकदम फ्लफ़ी हो जाएगा इस तरीके का। आपको लगातार चलाना है, गैस का फ्लेम लो रखना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। चलिए अभी करते हैं हम टेस्ट। इसमें एक पानी लिया है कटोरी में और उसमें ये डाल के देखा है गुड़ थोड़ा सा, तो देखिए ये बिल्कुल भी अभी परफेक्ट नहीं है, एकदम मेल्ट हो रहा है पानी के अंदर। तो हम बाद में फिर से टेस्ट करेंगे। तो आप बीच में एक बार ये टेस्ट कर लें और फिर दो बार आपको टेस्ट करना पड़ेगा, और हो सकता है पहली बार में भी हो सकता है। तो इसको बढ़िया से अभी और पकाएंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे, लगातार चलाएंगे। मैं बार-बार बता रही हूँ, ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है। और देखिए अभी जैसे जैसे ये पकेगा इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो चलिए अभी फिर से एक बार टेस्ट करते हैं। कलर देखिए कितना डार्क हो गया है। अभी हमने फिर से पानी में थोड़ा सा गुड़ डाला है और ये एकदम सेट हो गया, देखिए डालते ही सेट हो गया है, बिल्कुल साइड में चिपक गया है थोड़ा सा और ये निकलेगा, बिल्कुल हार्ड हो गया है। तो ऐसा ही हमें करना है। ये देखिए एकदम मैं हाथ लगा रही हूँ तो सेट हो रखा है और एकदम टूट भी जाएगा ये। और एक तरीका और है, आप इस गुड़ को लें और एक प्लेट लें खाली और उसमें ये देखिए किस तरीके से आवाज़ आ रही है, एकदम कट से आवाज़ आएगी जब आप इसको डालेंगे ना, तो बस ऐसी आवाज़ चाहिए और एकदम से टूटेगा ये, ये देखिए ऐसे टूट जाएगा। तो चलिए हमारे गुड़ का सिरप बिल्कुल रेडी है, डार्क कलर हो गया है। हमने अपनी मूंगफली का जो बनाया था दरदरा पाउडर वो डाल दिया। फटाफट से इसको मिक्स करेंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे और फटाफट से मिक्स करें, ये ज़रूर ध्यान रखें, अच्छे से मिक्स कर लें। अच्छा, गुड़ का जो कलर है ना वो आपके गुड़ का जो आपने उस वक्त जो गुड़ डाला था उसके कलर पे ही डिपेंड करता है। कई जगह लाइट कलर का होता है, मेरे पास तो यहाँ डार्क कलर का ही गुड़ था, एकदम देसी गुड़ है ये। तो बस बढ़िया से मिक्स कर लिया। और यहाँ ली है मैंने एक प्लास्टिक शीट जो घर में हमेशा मिल ही जाती है, उस पर घी लगा लिया है। घी स्प्रेड कर लें हाथ से ही या ब्रश से और अपना मिक्सचर इस पर डाल दिया। ये काम आपको बहुत फटाफट करना है। अभी इस स्पैचुला पे चिपक रहा है तो दूसरा स्पैचुला लिया और उस पर भी घी लगा लिया है। अब ये इस पर बिल्कुल नहीं चिपकेगा और फटाफट से इसको सेट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से आप ये आ, किसी भी थाली में ना घी लगा के तब भी कर सकते हैं, आराम से हो जाएगा। दूसरी शीट इसके ऊपर रखा है और फिर इसको इस तरीके से बेल देंगे। बस थाली में करेंगे ना तो ऊपर से तो एक शीट चाहिए ही बेलने के लिए, या फिर स्पैचुला से करें। बढ़िया से इसको बेल लिया है। आप जितना मोटी chikki चाहें उतनी आप इसकी लेयर रख लें, कितना आपको थिक रखनी है, पतली रखनी है, कैसा रखना है। और मैंने यहाँ स्केल यूज़ की है, आप रफली भी चॉप कर सकते हैं। तो मैं स्केल से बिल्कुल मेज़र करके ये कट कर रही हूँ, कट लगा ली है। अभी हम इसको कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे, लगभग एक घंटा लगेगा। तो ये देखिए एक घंटे बाद क्या बढ़िया से निकल रही है, क्या टेक्सचर आया एकदम, ये देख रहे हो आप। बहुत ही बढ़िया chikki बनेगी, एकदम क्रिस्पी बनेगी, टेस्टी बनेगी, बिल्कुल मार्केट वाली। घर पे ही आराम से बना सकते हैं। देखिए कैसे टूट रही है, ये देखिए कितनी क्रिस्पी है और बिल्कुल भी हार्ड भी नहीं है, ना दांतों में चिपकेगी, बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसका टेक्सचर देखिए। तो ये इस तरीके से मैंने सारी चिक्कियों को तोड़ लिया है। बस आप इसको ठंडा होने दें, एक घंटा लगेगा। ये देखिए कितना अच्छे से टूट रही हैं। तो बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही क्रिस्पी बनती है, बिल्कुल दांतों में नहीं चिपकेगी, एकदम मार्केट वाली chikki बनाकर आप घर पे आराम से रेडी कर सकते हैं। ये
ये फ्रेंड्स आज हमने क्रश peanut chikki बनाई है, साबुत पीनट की भी हमने chikki बनाई है, वो मैंने अपने चैनल पर वीडियो दिया, आप चेक कर सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, जाती हुई ठंड में एक बार ये chikki की रेसिपी तो बनानी बनती है, वरना अगली सर्दियों में ही खाने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। फिर मिलते हैं किसी ऐसे ही नई रेसिपी में।